नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस भाग में हम महान संत और भक्त चैतन्य महाप्रभु को जानेंगे। यह हमारा सौभाग्य है कि हम उनसे परिचित हो रहे हैं। चैतन्य महाप्रभु पंद्रहवीं शताब्दी के भारतीय संत थे, जिन्हें उनके शिष्यों और विभिन्न शास्त्रों द्वारा राधा और कृष्ण का संयुक्त अवतार माना जाता है। चैतन्य महाप्रभु की कृष्ण की पूजा करने के तरीके का बंगाल में वैष्णववाद पर गहरा प्रभाव पड़ा। वो अचिंत्य भेद के वेदांत दर्शन के मुख्य प्रस्तावक भी थे। अभेद्य तत्व चैतन्य ने गौड़ीय वैष्णववाद की स्थापना की, जो एक धार्मिक आंदोलन है जो वैष्णववाद को बढ़ावा देता है या भगवान विष्णु की सर्वोच्च आत्मा के रूप में पूजा करता है। गौड़ीय वैष्णववाद परम सत्य को प्राप्त करने की एक विधि के रूप में भक्ति योग की स्वीकृति सिखाता है। चैतन्य महाप्रभु को महामंत्र या हरे कृष्ण मंत्र को लोकप्रिय बनाने का श्रेय दिया जाता है। उन्हें संस्कृत में आठ छंदों की एक प्रार्थना लिखने के लिए भी जाना जाता है, जिसे शिक्षाष्टकम के नाम से जाना जाता है। कहा जाता है कि वे भगवान के समान विशेषताओं के साथ पैदा हुए थे। कृष्ण चैतन्य महाप्रभु बाल विलक्षण थे और बहुत कम उम्र में ही विद्वान बन गए थे। उन्होंने एक स्कूल भी खोला और उनके जीवन में बहुत पहले ही उनके हजारों अनुयायी थे। हालांकि उनके अचानक और रहस्यमय ढंग से गायब होने या निधन के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है। कुछ विद्वानों और शोधकर्ताओं का मानना कि उनकी मृत्यु मिर्गी से हुई होगी। उन्होंने शिक्षाष्टकम, आठ भक्ति प्रार्थना की रचना की। चैतन्य महाप्रभु का मुख्य दर्शन। हालांकि माधवाचार्य परंपरा में शुरू किया गया, चैतन्य महाप्रभु का दर्शन माधवाचार्य परंपरा के अन्य अनुयायियों और शिक्षकों से थोड़ा अलग माना जाता है। इतिहासकारों और विद्वानों के अनुसार चैतन्य महाप्रभु ने कोई लिखित पाठ नहीं लिखा। हालांकि उनके शब्दों को उनके एक अनुयायी ने रिकॉर्ड किया था, जिसे शिक्षाष्टक आठ छंद के रूप में जाना जाता है। माना जाता है कि इन आठ छंदों में गौड़ीय वैष्णववाद का दर्शन है। हालांकि चैतन्य महाप्रभु ने अपनी शिक्षाओं और दर्शन को नहीं लिखा, लेकिन उन्होंने अपने कुछ अनुयायियों, वृंदावन के छह गोस्वामी, से अनुरोध किया कि वे अपनी शिक्षाओं को व्यवस्थित रूप से अपने लेखन में प्रस्तुत करें। मृत्यु और विरासत। हालांकि चैतन्य महाप्रभु के अनुयायियों का दावा है कि उनकी मृत्यु नहीं हुई क्योंकि वो भगवान कृष्ण के अवतार थे। कई सिद्धांत बताते हैं कि चैतन्य महाप्रभु की हत्या विभिन्न कारणों से की जा सकती थी। हालांकि यह एक विवादास्पद सिद्धांत है और सभी द्वारा समर्थित नहीं है।
एक अन्य रहस्यमय सिद्धांत से पता चलता है कि चैतन्य महाप्रभु जादुई रूप से गायब हो गए, जबकि एक अन्य खाते में कहा गया है कि उनकी मृत्यु ओडिशा के पुरी में तोता गोपीनाथ मंदिर में हुई थी। हालांकि, विद्वानों और इतिहासकारों का कहना है कि इस बात के पर्याप्त प्रमाण हैं कि चैतन्य महाप्रभु मिर्गी से पीड़ित थे। विभिन्न ग्रंथों में कहा गया है कि बीमारी के कारण वो नियमित अंतराल पर अपनी चेतना खो देगा। इतिहासकारों का यह भी सुझाव है कि चैतन्य महाप्रभु दौरे से पीड़ित थे और मिर्गी के कारण 14 जून 1534 को उनकी मृत्यु हो सकती थी। बचपन और प्रारंभिक जीवन चैतन्य का जन्म 18 फरवरी 1486 को विश्वंभर में हुआ था। उनके जन्म के समय भारत में पूर्ण चंद्र ग्रहण देखा गया था, जिसे हिंदू विद्वानों ने शुभ माना था। चैतन्य का अर्थ है जो जागरूक है, चेतना से व्युत्पन्न, जिसका अर्थ है चेतना, महा का अर्थ है महान और प्रभु का अर्थ है भगवान या गुरु। चैतन्य का जन्म जगन्नाथ मिश्र के दूसरे पुत्र विश्वंभर मिश्र के रूप में हुआ था। जगन्नाथ और उनकी पत्नी नीलांबरा चक्रवर्ती की बेटी सच्ची देवी दोनों सिलहट के ब्राह्मण थे। जगन्नाथ मिश्रा का परिवार श्रीहट्टा सिलहट के ढाका दक्षिण गांव से था और बाद में नवद्वीप चला गया। उनके पुश्तैनी घर के खंडहर आज भी बांग्लादेश में मौजूद हैं। कई स्रोतों का कहना है कि चैतन्य का जन्म एक गोरी त्वचा के साथ हुआ था और उनकी भगवान कृष्ण की कल्पना की गई छवि के साथ समानताएं थीं। एक युवा लड़के के रूप में चैतन्य ने भगवान कृष्ण की स्तुति करना शुरू कर दिया और असामान्य रूप से उच्च स्तर की बुद्धि का प्रदर्शन किया। वो बहुत कम उम्र में मंत्रों और अन्य धार्मिक भजनों का पाठ कर सकता था और धीरे धीरे एक विद्वान की तरह ज्ञान का प्रसार करना शुरू कर दिया था। जब वे 16 वर्ष के थे, तब चैतन्य ने अपना स्कूल शुरू किया, जिसने कई विद्यार्थियों को आकर्षित किया। चैतन्य का ज्ञान और ज्ञान इतना महान था कि उन्होंने एक बार केशव कश्मीरी नाम के एक अभिमानी और विद्वान विद्वान को एक बहस में हरा दिया। कहा जाता है कि अगले दिन केशव कश्मीरी ने चैतन्य के सामने आत्मसमर्पण कर दिया, अपनी हार को सहर्ष स्वीकार कर लिया। विभिन्न स्रोतों के अनुसार केशव कश्मीरी ने वाद विवाद के बाद की रात को देवी सरस्वती का सपना देखा।
जब देवी सरस्वती ने उन्हें समझाया कि वास्तव में चैतन्य कौन थे, तो केशव कश्मीरी को सच्चाई का एहसास हुआ और उन्होंने अगली सुबह हार स्वीकार कर ली। बहुत कम उम्र से ही krishna के नामों के जाप और गायन के लिए चैतन्य के स्पष्ट आकर्षण के बारे में कई कहानियाँ मौजूद हैं, लेकिन बड़े पैमाने पर इसे ज्ञान प्राप्त करने और संस्कृत का अध्ययन करने में उनकी रुचि के लिए माध्यमिक माना जाता था। अपने दिवंगत पिता के लिए श्राद्ध समारोह करने के लिए गया की यात्रा करते समय चैतन्य ने अपने गुरु तपस्वी ईश्वरपुरी से मुलाकात की, जिनसे उन्होंने गोपाल krishna मंत्र के साथ दीक्षा प्राप्त की। यह बैठक चैतन्य के दृष्टिकोण में एक महत्वपूर्ण परिवर्तन को चिन्हित करने के लिए थी और उनके बंगाल लौटने पर अद्वैत आचार्य की अध्यक्षता में स्थानीय वैष्णव, उनके बाहरी अचानक हृदय परिवर्तन, विद्वान से भक्त और जल्द ही चैतन्य से स्तब्ध थे। नादिया के भीतर अपने वैष्णव समूह के प्रख्यात नेता बन गए। बंगाल छोड़ने और स्वामी केशव भारती द्वारा संन्यास आदेश में प्रवेश प्राप्त करने के बाद चैतन्य ने कई वर्षों तक पूरे भारत में krishna के दिव्य नामों का लगातार जप करते हुए यात्रा की। उस समय उन्होंने बारानगर, महिंगा, अतिसारा और अंत में छत्रभोग जैसे कई स्थानों को कवर करते हुए पैदल यात्रा की। छत्रभोग वो स्थान है जहां देवी गंगा और शिव मिले थे, तब यहां से गंगा के सौ मुख दिखाई दे रहे थे। वृंदावन दास के चैतन्य भागवत के स्रोत से उन्होंने छत्रभोग के अम्बुलिंग घाट पर अंतरंग साथियों के साथ महान कोरस जाप, कीर्तन के साथ स्नान किया। एक रात रुकने के बाद वो स्थानीय प्रशासक रामचंद्र खान की मदद से नाव से पुरी के लिए निकल पड़ा। उन्होंने अपने जीवन के अंतिम 24 वर्ष पुरी, ओडिशा, राधाकांत मठ के महान मंदिर शहर जगन्नाथ में बिताए। गजपति राजा प्रतापरुद्र देव चैतन्य को krishna का अवतार मानते थे और चैतन्य के पाठ, संकीर्तन, सभाओं के उत्साही संरक्षक और भक्त थे। यह इन वर्षों के दौरान था कि चैतन्य को उनके अनुयायियों द्वारा माना जाता है कि वे विभिन्न दिव्य प्रेम समाधि समाधि में गहरे डूब गए हैं और दिव्य परमानंद भक्ति की लीलाएं की हैं। वृंदावन, राधा रानी की भूमि, मंदिरों का शहर, में राधा और krishna की लीलाओं को प्रदर्शित करने के लिए पाँच हजार से अधिक मंदिर हैं। वृंदावन का सार सोलहवीं शताब्दी तक समय के साथ खो गया, जब चैतन्य ने इसे फिर से खोजा। वर्ष 1515 में चैतन्य ने वृंदावन का दौरा किया, krishna के पालौकिक लीलाओं से जुड़े खोए हुए पवित्र स्थानों का पता लगाने के उद्देश्य से।
वे दिव्य प्रेम की आध्यात्मिक समाधि में वृंदावन के विभिन्न पवित्र वनों में घूमते रहे। यह माना जाता था कि उनकी दिव्य आध्यात्मिक शक्ति से वे सात मुख्य मंदिरों या सप्त देवालय सहित वृंदावन में और उसके आसपास krishna की लीलाओं के सभी महत्वपूर्ण स्थानों का पता लगाने में सक्षम थे, जिनकी आज तक चैतन्य परंपरा में वैष्णवों द्वारा पूजा की जाती है। चैतन्य ने अपने गुरु ईश्वर पुरी से मुलाकात की। अपने पिता जगन्नाथ मिश्रा की मृत्यु के बाद चैतन्य अपने मृत पिता को श्रद्धांजलि देने के लिए एक धार्मिक समारोह करने के लिए प्राचीन शहर गया गए। गया में उनकी मुलाकात ईश्वर पुरी नामक एक तपस्वी से हुई, जो आगे चलकर चैतन्य के गुरु बने। जब चैतन्य अपने गृहनगर लौटे तो उनकी विचार प्रक्रिया में एक महत्वपूर्ण बदलाव आया। उसके बाद बंगाल के स्थानीय वैष्णव आए और नादिया जिले के वैष्णव समूहों में से एक का नेतृत्व करने में उन्हें ज्यादा समय नहीं लगा। इसके बाद उन्होंने बंगाल छोड़ने का फैसला किया और केशव भारती से उन्हें संन्यास प्रदान करने का अनुरोध किया, जिसके लिए सभी चीज़ों को त्यागने और परम सत्य की तलाश में भटकने की आवश्यकता होती है। जबकि तपस्वी संन्यासी मोक्ष प्राप्त करने के लिए विभिन्न तरीकों का पालन करते हैं, चैतन्य की परम सत्य को अनलॉक करने की कुंजी भक्ति योग थी, जो परमात्मा के प्रति प्रेमपूर्ण भक्ति है। भगवान krishna के नाम का निरंतर जप करके चैतन्य ने न केवल भक्ति योग का अभ्यास किया, बल्कि अपने अनुयायियों को भक्ति योग को आगे बढ़ाने की उचित विधि भी सिखाई। यात्रा कई वर्षों तक चैतन्य ने भक्ति योग की वकालत करते हुए भारत की लंबाई और चौड़ाई की यात्रा की। krishna के नाम का जप करते हुए चैतन्य परम आनंद या परमानंद की स्थिति में विभिन्न स्थानों की पैदल यात्रा करेंगे। 1515 में चैतन्य ने वृंदावन का दौरा किया, जिसे भगवान krishna का जन्म स्थान माना जाता है। चैतन्य की यात्रा का मुख्य उद्देश्य बाद में पुनर्निवेश कहा गया, क्योंकि चैतन्य वृंदावन में भगवान krishna से जुड़े महत्वपूर्ण स्थानों की पहचान करना चाहते थे। ऐसा कहा जाता है कि चैतन्य सात मंदिरों, सप्त देवालय सहित सभी महत्वपूर्ण स्थानों का पता लगाने में सफल रहे, जो आज भी वैष्णवों द्वारा देखे जाते हैं। वर्षों तक यात्रा करने के बाद चैतन्य ओडिशा के पुरी में बस गए, जहां वे अपने जीवन के अंतिम 24 वर्षों तक रहे।
चैतन्य को न केवल उनके उत्साही भक्तों और अनुयायियों द्वारा, बल्कि सोलहवीं शताब्दी के कई शासकों द्वारा भी krishna के रूप में सम्मानित किया गया था। प्रतापरुद्र देव, एक गजपति शासक, उनके सबसे उत्साही संरक्षकों में से एक और उनकी संकीर्तन सभाओं के भक्त बन गए। शिक्षाओं बहुत कम उम्र से ही krishna के नामों के जप और गायन के प्रति चैतन्य के स्पष्ट आकर्षण के बारे में कई कहानियां मौजूद हैं। आठ छंदों की सोलहवीं शताब्दी की प्रार्थना शिक्षाष्टकम चैतन्य महाप्रभु की शिक्षाओं का एकमात्र लिखित रिकॉर्ड है। गौड़ीय वैष्णववाद की शिक्षाएं और दर्शन इसी संस्कृत भाषा पर आधारित हैं। चैतन्य महाप्रभु की शिक्षाओं को दस बिंदुओं में विभाजित किया गया है और ये भगवान krishna की महिमा पर आधारित हैं। यहाँ चैतन्य महाप्रभु के दस उपदेश दिए गए हैं। krishna परम सत्य हैं। पहला बिंदु कहता है कि krishna, जो भगवान विष्णु के अवतार हैं, सर्वोच्च होने हैं। गौड़ीय वैष्णववाद का यह दर्शन वैष्णववाद के समान है, जो भगवान विष्णु को सर्वोच्च अस्तित्व मानता है। krishna के पास सभी शक्तियां हैं। पहले बिंदु की तरह यह भी भगवान krishna की महिमा करता है। इस दर्शन के अनुसार भगवान krishna ब्रह्मांड को चलाने के लिए सभी आवश्यक ऊर्जाओं से संपन्न हैं। भगवान krishna सब कुछ के स्रोत हैं। इसमें कहा गया है कि भगवान krishna ही हैं जो अंततः सभी आध्यात्मिक आनंद और भावनाओं का आनंद लेते हैं। इसमें यह भी कहा गया है कि krishna परम रस का आनंद लेते हैं, जो एक विशिष्ट स्वाद के निर्माण को संदर्भित करता है। आत्मा आत्मा भगवान का एक हिस्सा है। यह हिंदू धर्म का मूल दर्शन है, जिसमें कहा गया है कि सभी आत्माएं सर्वोच्च आत्मा का हिस्सा हैं। यह अवधारणा आत्मा के परमात्मा का हिस्सा होने की अवधारणा के समान है। आत्मा भौतिक रूप में पदार्थ से प्रभावित होती है। इस शिक्षण में कहा गया है कि आत्माएं भौतिक रूप में होने पर पदार्थ से प्रभावित होती हैं। यह आत्मा की तथास्थल प्रकृति के लिए जिम्मेदार है। आत्मा मुक्त अवस्था में पदार्थ से प्रभावित नहीं होती। एक बार फिर आत्मा की तथास्थ प्रकृति के लिए जिम्मेदार। यह शिक्षा बताती है कि आत्माएं भौतिक रूप में नहीं होने पर पदार्थ के प्रभाव से मुक्त होती हैं। आत्मा अलग है और परमात्मा के समान है। इसमें कहा गया है कि आत्माएं और भौतिक दुनिया अलग हैं, फिर भी भगवान या सर्वोच्च के समान हैं। चैतन्य महाप्रभु की शिक्षाओं के अनुसार सर्वोच्च व्यक्ति भगवान krishna हैं। आत्मा शुद्ध भक्ति का अभ्यास करता है। चैतन्य महाप्रभु ने भक्ति योग की वकालत की और सिखाया कि शुद्ध भक्ति मुक्ति पाने के तरीकों में से एक है।
गौड़ीय वैष्णववाद के अनुसार मुक्ति आत्मा का परमात्मा में एकीकरण है। krishna के प्रेम को प्राप्त करना ही अंतिम लक्ष्य है। यह सिखाता है कि कैसे कोई व्यक्ति योग के विभिन्न माध्यमों से भगवान krishna के सच्चे प्रेम को महसूस कर सकता है, विशेष रूप से भक्ति योग, जिसमें भगवान के नाम का जाप शामिल है। प्राप्त होने वाला एकमात्र आशीर्वाद भगवान krishna हैं। चैतन्य महाप्रभु की शिक्षाओं में दसवां और अंतिम बिंदु इंगित करता है कि सभी को परम सत्य को प्राप्त करने का प्रयास करना चाहिए, जो इस तथ्य की स्वीकृति है कि krishna ही एकमात्र आशीर्वाद है जिसे प्राप्त किया जा सकता है। प्रिय दर्शकों, हम चाहते हैं कि आपका समर्थन हमारे चैनल को आगे बढ़ाए। आपके सहयोग के बिना हम कुछ भी नहीं हैं। कृपया like, subscribe, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। हम आपके आभारी हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।